हेलो दोस्तों, good morning, welcome to Tez Education. आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Tez Education में। आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ कंप्यूटर के कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आज का ये पहला क्वेश्चन है, मदरबोर्ड पर चिप के लिए उपस्थित कनेक्शन पॉइंट को कहते हैं। मदरबोर्ड पर चिप के लिए उपस्थित कनेक्शन पॉइंट को कहते हैं, क्या कहते हैं बताइए। तो दोस्तों मदरबोर्ड पर चिप के लिए उपस्थित कनेक्शन पॉइंट को कहते हैं सॉकेट। तो ऑप्शन भी इसका क्या है, राइट आंसर है। ठीक है, सॉकेट से इसका राइट आंसर है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सीपीयू में उपस्थित आंतरिक मेमोरी, सीपीयू में उपस्थित आंतरिक मेमोरी वास्तव में है, सीपीयू में उपस्थित आंतरिक मेमोरी वास्तव में है क्या है दोस्तों बताइए। तो दोस्तों सीपीयू में उपस्थित आंतरिक मेमोरी वास्तव में है रजिस्टर्स का समूह। तो ऑप्शन ए क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप डैश कर सकते हैं। आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप डैश कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं दोस्तों बताइए। तो दोस्तों आउटपुट डिवाइस का प्रयोग करके आप डैश कर सकते हैं, तो हम डेटा को व्यू या प्रिंट कर सकते हैं। तो ऑप्शन डी इसका क्या है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से यह सीपीयू का भाग है। निम्न में से यह सीपीयू का भाग है, बताइए दोस्तों कि निम्न में से क्या सीपीयू का भाग है। तो निम्न में से जो सीपीयू का भाग है वो है अर्थमेटिक एवं लॉजिक यूनिट। तो ऑप्शन डी इसका क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी डिजिटल कंप्यूटर की कंट्रोल यूनिट को कहते हैं। किसी डिजिटल कंप्यूटर की कंट्रोल यूनिट को कहते हैं, क्या कहते हैं बताइए दोस्तों। किसी डिजिटल कंप्यूटर के कंट्रोल यूनिट को क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, क्लॉक कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी कंप्यूटर के सीपीयू के भाग हैं। किसी कंप्यूटर के सीपीयू के भाग हैं, बताइए दोस्तों सीपीयू के भाग कौन कौन से होते हैं। तो जो सीपीयू के भाग होते हैं वो है control unit, control unit, arithmetic एवं लॉजिक यूनिट, प्राइमरी स्टोरेज। तो ऑप्शन से इसका क्या है, राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिट्स का एक समूह जो कंप्यूटर को किसी विशेष कार्य को करने को कहता है कहलाता है। बिट्स का एक समूह जो कंप्यूटर को किसी विशेष कार्य को करने को कहता है कहलाता है, क्या कहलाता है? तो दोस्तों वो कहलाता है इंस्ट्रक्शंस का कोड। तो ऑप्शन ए क्या है? राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीपीयू तथा पेरिफेरल सीपीयू तथा पेरिफेरल के मध्य की कम्युनिकेशन लाइन को कहते हैं। सीपीयू तथा पेरिफेरल की कम्युनिकेशन लाइन को कहते हैं, क्या कहते हैं बताइए दोस्तों? तो दोस्तों सीपीयू तथा पेरिफेरल के मध्य कम्युनिकेशन लाइन को बोलते हैं बस। तो ऑप्शन ए क्या है? करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के सभी कार्य कौन करता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के सभी कार्य कौन करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option A micro processor. Micro processor जो है वो सीपीयू का कार्य करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह मेमोरी वह मेमोरी इकाई जो सीधे सीपीयू से कम्युनिकेट करती है कहलाती है। वह मेमोरी इकाई जो सीपीयू से सीधे कम्युनिकेट करती है कहलाती है, बताइए दोस्तों क्या कहलाती है? तो वह मेमोरी जो सीपीयू से सीधे कम्युनिकेट करती है वो होती है मेन मेमोरी। तो ऑप्शन ए इसका क्या है? राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर में कहाँ पर कंप्यूटर में कहाँ पर डेटा को जोड़ा तथा उसकी तुलना की जाती है? कंप्यूटर में कहाँ पर डेटा को जोड़ा तथा उसकी तुलना की जाती है, बताइए दोस्तों क्या इसका राइट आंसर होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा सीपीयू। ऑप्शन सी इसका क्या है? राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दूसरी इकाई को नियंत्रित करने के लिए, दूसरी इकाइयों को नियंत्रित करने के लिए कंट्रोल यूनिट उत्पन्न करती है, क्या उत्पन्न करती है? तो दोस्तों दूसरी इकाइयों को नियंत्रित करने के लिए कंट्रोल यूनिट जो उत्पन्न करती है वो है कंट्रोल सिग्नल्स। तो ऑप्शन ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिस्टम यूनिट के मेन सर्किट बोर्ड को कहते हैं। सिस्टम यूनिट के मेन सर्किट बोर्ड को कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों बताइए? तो सिस्टम यूनिट के मेन सर्किट बोर्ड को बोलते हैं मदरबोर्ड। ऑप्शन सी इसका क्या है? राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंस्ट्रक्शन का समूह, इंस्ट्रक्शन का समूह जो कंप्यूटर को निर्देशित करता है कहलाता है। इंस्ट्रक्शन का समूह जो कंप्यूटर को निर्देशित करता है कहलाता है, क्या कहलाता है दोस्तों? तो दोस्तों कहलाता है प्रोग्राम। प्रोग्राम। तो ऑप्शन सी इसका क्या है? राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आधुनिक कंप्यूटर का केंद्रीय या मुख्य सर्किट बोर्ड होता है। आधुनिक कंप्यूटर का केंद्रीय या मुख्य सर्किट बोर्ड होता है, क्या होता है दोस्तों? तो दोस्तों ये होता है मदरबोर्ड। तो ऑप्शन ए इसका क्या है, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ए एल यू का कार्य होता है। ए एल यू का कार्य होता है, क्या कार्य होता है दोस्तों? ए एल यू आप जानते ही होंगे क्या होता है, अर्थमेटिक एवं लॉजिक यूनिट होता है, जो कहाँ पाया जाता है, सी पी यू में। ठीक है, तो इसका पूछा है कि अर्थमेटिक एवं लॉजिक यूनिट का कार्य क्या होता है, तो, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, गणितीय क्रियाओं व तर्क क्रियाओं को करना। ठीक है, तो ऑप्शन ए क्या है, इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सीपीयू सीपीयू डेटा जमा करने के लिए सीधे इस माध्यम को नियंत्रित करता है। सीपीयू डेटा जमा करने के लिए सीधे इस माध्यम को नियंत्रित करता है। किस माध्यम को नियंत्रित करता है दोस्तों? तो दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, स्टोरेज यूनिट। स्टोरेज यूनिट जो है ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि माइक्रो प्रोसेसर को माइक्रो प्रोसेसर को भी कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर को? तो दोस्तों माइक्रो प्रोसेसर को कहते हैं चिप। ऑप्शन ए क्या है इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्राइमरी मेमोरी जमा करती है। प्राइमरी मेमोरी जमा करती है, बताइए दोस्तों क्या जमा करती है? ऑप्शंस हैं केवल डेटा, केवल परिणाम, केवल प्रोग्राम, ये सभी या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो डेटा को भी जमा करती है, परिणामों को भी जमा करती है और प्रोग्राम्स को भी जमा करती है। तो ये तीनों को जमा करती है, इसलिए इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, ये सभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेमोरी के मेमोरी के अनुक्रम में सबसे ऊंचा स्थान किसका होता है? मेमोरी के अनुक्रम में सबसे ऊंचा स्थान किसका होता है बताइए दोस्तों। तो दोस्तों जो सबसे ऊंचा स्थान होता है वो होता है प्राथमिक मेमोरी का। तो ऑप्शन ए इसका क्या है, राइट आंसर है। मेमो मेमोरी के अनुक्रम में सबसे ऊंचा स्थान जिसका होता है वो कौन सी मेमोरी होती है? होती है प्राथमिक मेमोरी। तो ऑप्शन ए क्या है इसका राइट आंसर है। ओके, आई होप दोस्तों आप सभी को वीडियो बहुत पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मिलते हैं कल, ठीक है, बाय बाय।